तो आपने इसको सर्कल बनाना है मैच करके वहले देखना है कि यह मैच है यह नहीं है तो यहाँ पर आपने सर्कल बना देना है ठीक है अब देखो यह कौन सा अल्फबेट है एफ एफ है क्या यह एफ है नहीं है यह भी एफ है यह भी एफ है तो यहां पर आपने क्या करना है इसको circle बना देना C को circle बनाना है This is called odd alphabet यह match नहीं हो रहा है यह से यह C है This is J, this is J, no This is H, H, H and this is not H, यह है J तो आपने J पर circle बनाना है Next, this is M, this is M, this is M This is M, no This is not M, this is Q तो आपने Q पर circle बनाना This is odd alphabet Okay This is S, this is S This is A and this is S This is not S So आपने इस पर circle बनाना A पर circle बनाना ठीक है Okay, now Let's do the match Match आपने देखना है यहां पर कौन सा alphabet है तो फिर आपने उस picture के पास लेके जाना है उसको match करना है Then this is H आपने H से क्या learn किया था H for hat तो आपने यहां पर picture देखना है H for hat कहां पर है तो फिर आपने H को hat से match करना है Okay Then match it with hat H for hat आपने इसको hat के पास लेके जाना है Okay, next alphabet is K आपने K से क्या learn किया था K for kite learn किया था तो आपने यहां पर picture को देखना है कहां पर k for kite फिर K को kite के पास लेके जाना है Next alphabet is N तो N से अपने क्या learn किया था Nail तो आपने देखना है कि यहां पर nail वाले picture कहां पर है तो आपने N को nail के पास लेके जाना है Nail वाले picture के पास लेके जाना है match करना है इसको ठीक है उसके बाद है P पी फर आपने क्या लार्ण किया था पी फ़र पेंसिल लार्ण किया था आपने मैच करना है पी को पेंसिल के पास लेके जाना है next alphabet is E E से अपने क्या learn किया था egg तो आपने match करना है E को egg के साथ तो इसको E के पास लेके जाना है match करना है एक बर revise करना है इसको देखना है कि आपने सारे pictures match किये है या नहीं किये है ठीक है thank you God bless you, revise daily bye